Good morning, welcome class 11th Abhay classes, chapter number 6, exercise 16 6.1, question number 16. Solve for x, 2x minus के 1 upon 3 greater than equal 3x minus के 2 upon 4 minus bracket 2 minus के x upon 5. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ क्लास इलेवेंथ स्टूडेंट कि इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन सब इसी टाइप के हैं और सो इजी क्वेश्चन है। फिर भी अगर मेरे से कोई क्वेश्चन छूट जाता है आप लोगों के लिए तो आप लोग अपने मैसेज बॉक्स में जाकर आप मैसेज डाल दीजिए, मैं उस क्वेश्चन का वीडियो 100% आपको बनाकर यूट्यूब पर आपके लिए सेंड कर दूंगा। मेरा सिर्फ एक अध्यापक के नाते इतना औचित्य है आप सभी विद्यार्थियों के लिए कि मैं आप लोग को आसान से आसान तरीके से किस तरीके से मैथ का व्यवहारिक चीज़ आपको सिखा सकूँ कि आपको मैथ से डर ना लगे और मैथ आपको बहुत अच्छी लगने लगे, ये मेरा कर्तव्य है। ओके क्लास 11, तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आप पहले जो भी इनइक्वलिटी गिवन है आप उसको यहाँ पे नोट डाउन करिए। Step first, right hand part में आपको एलसीएम ले लीजिए, 4 और 5 का एलसीएम 20 आएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो 4 5 या 20, 5 3 या 15 माइनस के 10 हो जाएगा, 5 4 या 20 हो जाएगा, बट इस माइनस से इसके साइन चेंज हो जाएंगे तो माइनस के 8 प्लस के 4x आएगा। और 3 और 20 को कट करने के लिए मुझे पहले 3 और 20 का क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम। तो मेरी next step two x minus के वन अपॉन थ्री, फिफ्टीन और plus four nineteen x minus के कितना आ जाएगा 18, बिकॉज जब दो टर्म माइनस में होती है तो ऑलवेज ऐड होते हैं, बट साइन माइनस क्या होता है। 3 और 20 का एलसीएम मेरा 60 आएगा, तो मैं 60 से मल्टीप्लाई करूंगा बोथ साइड, तो मल्टीप्लाई करने से मुझे क्या मिलेगा, टू एक्स माइनस के one upon three multiply sixty greater than equal nineteen x minus के eighteen upon twenty multiply sixty, three से ये 20 टाइम कटेगा, 20 के मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी एक्स माइनस के twenty greater than equal to यहाँ पे fifty seven minus fifty seven x minus के फिफ्टी फोर आएगा। इससे एडिंग बोथ साइड, इस पहले हम इस 20 को कैंसिल कर रहे हैं, बोथ साइड 20 ऐड करते हैं तो फोर्टी एक्स माइनस के 20 प्लस के 20 greater than equal to fifty seven x minus के फिफ्टी फोर प्लस के 20, तो ये आ जाएगा फोर्टी एक्स माइनस ट्वेंटी से प्लस ट्वेंटी एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो फिफ्टी सेवन माइनस के कितना आ जाएगा, थर्टी फोर आ जाएगा। इट मीन्स हम यहाँ पे अब 57 को यहाँ से डिलीट कर रहे हैं, तो subtracting 57x from the both side, तो 40x माइनस के 57x less than equal to 57x minus के 57x माइनस के 34, 57 से 57 कैंसिल, माइनस के 17x greater than equal to minus के 34।
क्लास इलेवेंथ स्टूडेंट में एक आपको ये भी बात बता सकता हूँ स्टूडेंट कि जब आपने यहाँ पे एलसीएम लेके सॉल्व किया था, अगर आप ये सब स्टेप नहीं करना चाहते तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, बहुत सारे टीचर आपको कराते हैं। मैंने सिर्फ इन क्वेश्चंस में एनसीईआरटी के रूल यूज किया है स्टूडेंट, बट आप लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो कोई गलत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इक्वल का साइन भी है स्टूडेंट। तो हमारे पास यहाँ पे माइनस के seventeen x greater than equal to minus के थर्टी फोर, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों पर नेगेटिव साइन है, इसको पॉजिटिव करना है तो हमें ये इनइक्वलिटी चेंज करनी पड़ेगी। इनइक्वलिटी चेंज का मतलब इसका साइन चेंज हो जाएगा। Seventeen x less than equal to thirty four, हम सेवनटीन से डिवाइड करेंगे बोथ साइड तो हमारा आएगा x less than equal to two. It means हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा टू, हमारा क्लोज इंटरवल है तो टू पे हम क्लोज इंटरवल का साइन लगाएंगे और कहाँ तक होगा, माइनस के इनफाइनाइट तक। I hope student question number 16 आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर 17, अब यहाँ से थोड़ा सा ये डिफरेंट है, इनके सॉल्यूशन को हमें ग्राफिकली भी करना है। तो सॉल्व थ्री एक्स माइनस के two less than two x plus के one, show the graph of the solution on number line. Step first आपका क्या है स्टूडेंट कि we have three x minus के two less than two x plus के वन, माइनस टू को यहाँ पे हटाना है तो adding two on both side, तो थ्री एक्स माइनस के टू प्लस के two less than two x plus one plus के टू, तो three x less than two x plus के थ्री, टू एक्स को हटाना है subtracting two x from both side, तो थ्री एक्स माइनस के two x less than two x minus के टू एक्स प्लस के थ्री, तो एक्स लेस देन क्या आएगा, थ्री आएगा। इसको ग्राफ पे नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है तो एक्स की वैल्यू थ्री से लेस देन है, तो मैंने एक्स की वैल्यू थ्री से लेस देन ही दिखा रखी स्टूडेंट। और ये ओपन इंटरवल है स्टूडेंट, तो ये ओपन इंटरवल है, अगर ये क्लोज होता तो मैं यहाँ पे क्या करके रखता स्टूडेंट, डार्क करके रखता स्टूडेंट। It means जो मैंने ये नंबर लाइन में स्टूडेंट ये जो साइन बनाया है स्टूडेंट, आपको मैंने एक वीडियो में बताया था स्टूडेंट, ओपन इंटरवल के लिए हम लोग क्या स्टूडेंट इस तरीके से बनाते हैं स्टूडेंट, और डार्क अगर इंटरवल हो स्टूडेंट तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है स्टूडेंट, डार्क करना पड़ता है। डार्क इंटरवल का मतलब ये दोनों पॉइंट भी इसके अंदर इंक्लूड है, इसका मतलब होता है स्टूडेंट ये दोनों पॉइंट इसमें इंक्लूड नहीं है, तो थ्री यहाँ पे इंक्लूड नहीं है स्टूडेंट। तो I hope student question number 16 और 17 का वीडियो भी आप लोग को समझ में आया होगा स्टूडेंट। और आप लोग को वीडियो समझ में आता है तो अपने दोस्तों को शेयर करना प्लीज़ ना भूलें, ओके। हाँ, फिर again I am repeating student कि अगर कोई भी डाउट किसी भी क्वेश्चन में तो आप मैसेज बॉक्स में जाकर सेंड कर सकते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर 17, 18, 19 ये सारे क्वेश्चन सेम एज it हैं student, okay. Have a nice day class 11th।